दोस्तों, आज आपके साथ भरवा करेले की रेसिपी शेयर कर रहे हैं और जिस तरीके से मैंने इसको बनाना बताया है, उस तरीके से अगर आपने बनाया तो आपका करेला बिल्कुल भी कड़वा नहीं बनेगा। ये हम सबको पता है कि करेला हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत सारे लोगों को इसकी कड़वाहट पसंद नहीं आती है तो वो खाना पसंद नहीं करते। लेकिन जो तरीका मैंने बनाकर बताया है, आपको दिखाया है, उस तरीके से अगर आपने बनाया करेला भरवा तो आपका करेला बिल्कुल भी कड़वा नहीं बनेगा और इसको बड़े क्या बच्चे भी मांग कर खाएँगे और जिन्हें नहीं पसंद वो भी खाना पसंद कर लेंगे इसको। तो चलिए मैं किस तरह से बनाई हूँ आपको बताती हूँ। सबसे पहले हमने आधा किलो करेला लिया, उसको अच्छी तरह से पानी में धो लिया है। उसके बाद हम इसका छिलका उतार रहे हैं। तो इसका छिलका बड़े आसानी से उतर जाता है, जिससे हम आलू छीलते हैं उसी छीलनी से अगर हम इसको छीलेंगे तो ये आसानी से उतर जाता है। तो हमने ऊपर का नीचे का थोड़ा थोड़ा हिस्सा कट कर दिया है और उसके बाद हमने इसको अच्छी तरह से छील लिया है। जब सारे करेले हम छील लेंगे तब एक बार हम इसको दोबारा धोएंगे। तो अभी देखिए हमारे सारे करेले जो है छिल चुके हैं। अब हम एक बाउल में पानी लेंगे और उसमें हम सारे करेले डाल के उसको अच्छी तरह से धो देंगे। इससे जो ऊपर से छिले हुए कण चिपके हुए हैं वो सारे निकल जाएंगे। इसको धुलने के बाद हम एक बर्तन में निकाल लेंगे पहले और उसके बाद हम इसको एक छन्नी वाले बर्तन में रखेंगे जिसमें हम लोग फरा वगैरह बनाते हैं, उसमें डाल के इसको हम बॉयल करने के लिए रखेंगे। तो ये हमने देखिए छन्नी ले लिया है, इसके ऊपर हम रख देंगे और भगोने में हमने पानी रख दिया है पहले से गर्म होने को। इसके ऊपर हम भगोने के ऊपर इसको रख के और ढक्कन लगा के हम इसको करीब पाँच सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। जब ये अच्छी तरह से पक जाएगा तब हम इसको उतारेंगे। तो पाँच सात मिनट हो चुके हैं तो हमने इसको ढक्कन हटा के एक बार चेक कर लिया है। तो अभी देखिए करेला हमारा अच्छी तरह से पक गया है। अब इसको उतार के हम रख देंगे ठंडा होने के लिए और तब तक हम मसाला तैयार कर लेंगे। तो मसाला बनाने के लिए हमने चार चम्मच, छोटा चम्मच है तो उससे हमने ले लिया चार चम्मच धनिया और आधा चम्मच हमने जीरा ले लिया है, एक चम्मच सौंफ ले लिया है, आधा चम्मच मेथी है और दस पंद्रह जो काली मिर्च के दाने हैं उसको ले लिया। आप अगर चाहें तो अजवाइन भी ले सकते हैं। और उसके बाद हमने इसमें लाल मिर्ची डाल दी है। अब इसको हम भूनेंगे धीमे आंच पे तब तक जब तक कि इसके अच्छी सी खुशबू नहीं आ जाती है और ये अच्छी तरह से भुन नहीं जाता है। बहुत ज़्यादा इसको मतलब एक्स्ट्रा नहीं भूनना है, लेकिन इतना भूनना चाहिए कि मसाला हमारा अच्छी तरह से तैयार हो जाए।
तो धीमे आंच पर ही इस मसाले को भूनना चाहिए। और ये तरीका जो है बनाने का, इससे आपको बनाकर अगर आप रख दे तो ये हफ्ते भर ख़राब भी नहीं होगा और बिल्कुल इसमें अचार का स्वाद आता है। तो मसाले हमारे भुन चुके हैं, इसको हमने प्लेट में रख के थोड़ा सा फैला दिया है ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसको सूखा ही इसी तरह से पीस लेंगे। तो हम इसको मिक्सर जार ले लिए हैं, उसमें डाल के और इसको हम पहले सूखा पीस के तैयार कर लेंगे। फिर हम इसको मॉइस्चर देने के लिए कुछ और मसाले हैं उसको तैयार करेंगे। तो देखिए मसाला हमारा पिस चुका है, इसको एक प्लेट में निकालते हैं और फिर इसी जार में हम डालेंगे थोड़ा सा आम और लहसुन और प्याज, उसको हमने रखा हुआ है छील के काट के, तो इसमें डाल देंगे। तो हमने पहले लहसुन डाल दिया, फिर हमने इसमें प्याज डाल दिया है और कच्चा आम कटा हुआ है उसको हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा हमने कद्दूकस कर लिया था, आप ऐसे भी कट करके डाल सकते हैं। अब इन तीनों चीज़ों को हम पीस लेंगे फिर से। तो देखिए ये पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। अब इस पेस्ट को उसी मसाले के साथ हम ऐड कर देंगे जो मसाला हमने भून के और पीस के रखा है, उसमें हम इसको डाल देंगे। और उसके बाद थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे कलर के लिए और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अब इन सबको एक साथ अच्छे से मिक्स कर देना है मसालों को। तो इसको हम हाथ से ही अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल भी डाल सकते हैं, तो इसमें और अच्छे से मॉइस्चर आ जाएगा। तो अब चलिए मिला लेते हैं मसाले को और उसके बाद हम इसको करेले में भरेंगे। तो ये बहुत बढ़िया तरीका है। इस इस तरीके से बनाया हुआ जो आप अगर कलौंजी बना लेते हैं, आप चाहे तो इसी तरह से अचार भी बना के रख सकते हैं। मसाला हो गया है तैयार हमारा। अब मसाला को हम रखते हैं किनारे और जो करेला हमने बॉयल करके रखा है वो हमारा हो गया है ठंडा। तो उसका हम जो थोड़ा सा कट लगा के उसके बीज हम सारे निकाल देंगे। अगर आपको बीज पसंद हो तब आप उसमें रहने दें, लेकिन अगर बीज नहीं पसंद है तो बीज को आप निकाल दें। तो हमको बीज हमारे घर में किसी को पसंद नहीं आता है, इसलिए हमने सारे बीज को निकाल दिया है। तो हल्का सा कट लगाएंगे और उसके बाद हम इसको बीज को सारा निकाल देंगे। और बीज में ही ज़्यादा कड़वाहट होती है, छिलके में और बीज में, तो इसलिए हमने बीज को निकाल दिया है। और अब मसाले हमारे हो गए हैं तैयार, तो हम इसको भर देंगे सारे को। तो सारे करेले पहले हम भर के रख लेंगे और उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। तो भरने के बाद हम इसको थोड़ा सा क्या करेंगे कि इसको धागे से हम बांध देंगे ताकि हमारे जो मसाले हैं वो निकले ना, क्योंकि मसाले जब हम तेल में डालते हैं करेले को तो सारे मसाले जो है निकल के वो तेल में फैल जाते हैं, फिर वो जलने लगते हैं और स्वाद इसका उतना अच्छा आता नहीं है। तो इसलिए हमने थोड़ा सा मोटा सा धागा लिया है जिससे हमने इसको अच्छी तरह से देखिए लपेट दिया है। और इसी तरह से हम अपने पूरे करेले को लपेट के अच्छी तरह से और फिर हम इसको फ्राई करेंगे।
आप चाहें तो पहले करेले को अकेले फ्राई भी करके और फिर भर के और उसके बाद दोबारा तेल पे रख सकते हैं। बहुत सारे प्रोसीजर हैं, लेकिन जो आसान तरीका मैं आपको बता दे रही हूँ। अब करेला हमने रखा भर के रख लिया। अब हमने कढ़ाई रखा है, उसमें तेल डाल दिया है और उसके बाद एक एक करके करेला हम इसमें डाल देंगे और उसको हम ढक्कन लगा के छोड़ देंगे और उसके बाद बीच बीच में ढक्कन हटा हटा के हम इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो इस तरीके से जब बनाया जाता है करेला तो वो बिल्कुल भी कड़वा नहीं होता है और स्वाद इसका बहुत ही अच्छा होता है। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा, क्योंकि जो मसाले हम भून के बनाते हैं ना, उसमें बिल्कुल अचार वाले फ्लेवर आते हैं जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। तो हमने पाँच मिनट इसको रख दिया था धीमे आंच पे और उसके बाद ढक्कन हटा के दोबारा हमने इसको पलट दिया है और इसी तरह से उलट पलट के हम इसको अच्छी तरह से ब्राउन होने तक पका लेंगे। फिर हम इसको गैस से उतारेंगे। तो अभी हम ढक्कन लगा के फिर से छोड़ देते हैं और फिर मैं ढक्कन हटा के आपको दिखाऊंगी कितने अच्छे से ये पक चुका है। तो ये हमारा करेला जो है अच्छी तरह से हो चुका है। और एक तरीका और भी है, आप चाहें तो इसको बेसन में डीप करके फ्राई भी कर सकते हैं। वो भी तरीका मैं किसी दिन आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये हमारा बनके हो गया तैयार। मैं इसको धागा इसका जो है निकाल दी हूँ कट करके और अब इसको हम सर्व कर देते हैं। तो रेसिपी पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।